Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Share India Securities Limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुके हैं। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स में लैक्स में नंबर्स दिए गए। इनकम की अगर बात करें तो 343 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 294 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 279 करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 205 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 194 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 156 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया है 138 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 100 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 123 करोड़ का यहाँ पे एक्सपेंस ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year दोनों के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तेजी देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट जो निकल के आया है इस बार का 106.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 76 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 92 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस निकल के आया है इस बार का 28.77 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है कंसोलिडेटेड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी पेश किया। अगर हम लोग स्टैंडअलोन रिजल्ट को कवर करें, नंबर्स लैक्स में दिए गए। इनकम है three two hundred sixty three crore का, पिछले क्वार्टर में टू हंड्रेड थर्टी फोर करोड़ था और मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस कंपनी का है वन हंड्रेड फिफ्टी फोर करोड़ का, पिछले क्वार्टर में वन हंड्रेड सिक्सटी करोड़ था और मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है। कंपनी का इनकम में तेजी है लेकिन एक्सपेंसेस डाउन है, जिसके कारण प्रॉफिट बहुत ही शानदार तेजी आई, जो कि इस बार का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 109 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 74.6 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 74 करोड़ का operating net profit operating profit था। Quarter on quarter year on year बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट निकल के आया है कंपनी का 85.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर 56.6 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर 55.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। EPS twenty three point one three rupees का है, quarter on quarter year on year बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट जो निकल के आया बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी पेश किया है। तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.